त्रॉब्लम है जी, इंट्रोड़क्शन टू स्क्वेर रूट आफ पॉजिटिव नंबर्स, फाइंड स्क्वेर रूट अफ गिवन नंबर्स, 25 जो के स्क्वेर में लिखा हुआ है, माइनस 36, 49, 8 स्क्वेर में and then again स्क्वेर में, तो अब अगर हम 25 स्क्वेर का, 25 स्क्वेर का स्क्वेर रूट करेंगे, तो सिंपल जो जवाब आएगा हमारे पास, वो क्या होगा, 25 ही, उसकी रीजन क्या है, कि जो स्क्वेर है, स्क्वेर रूट से कैंसल आउट हो जाए, चूकि हम जानते हैं, कि जो स्क्वेर रूट की वेल्यू है, वो कितनी है, 1 बाइ 2, तो ये 2 और इसकी जो पावर है, 1 बाइ 2, 2 multiply by 1 by 2, cancels out होके, सिर्फ क्या देदेगा, 25, तो 2 multiply by 1 by 2 होके, ये हो जाएगा, जस्ट 25, तो स्क्वेर रूट आफ 25 होल स्क्वेर क्या है, 25 है, सिंपल सा है, ठीक है, उसके बाद है, next, प्रॉब्लम हमारे पास जो के है, स्क्वेर रूट of negative 36 अब हमने पहले बात की थी कि negative number का जो square root है वो real number नहीं होता वो complex होता है चुक्कि सवाल दर असल हमें ये पूछा गया है कि real number में वो कौन सा ऐसा number है ठीक है जिसका square जो है वो 36 आई ना minus 36 आई अब ऐसा जो है वो real number में possible नहीं है एसा जो है वो real number में possible नहीं है तो लहाजा negative जो number है उनका square root हम यहाँ पर क्या लिखेंगे मतलब हम नहीं ले सकते ठीक है not a real number not a not a real number simply हम यह लिखते थे next जी 49 अब 49 का square root लेना positive square root लेना आसान है चुक्कि 49 के factors बनाओ तो बन जाएंगे 7 times 7 ठीक है और factors को pair में लिखतो तो 7 square और देखें square और square root से cancel out हो जाता है तो लहाजा इसका जवाब आ जाएगा 7 इसी तरह से हमारे पास है यह देखें 8 square का square और फिर इसका square root अब अगर आप यहाँ पर देखें तो यह जिस अंदाज में लिखा हुआ है इसमें यह जो square है वो square root से क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा यह square root से cancel तो रहा गया 8 square जो के बनता है 64 इसका मतलब है 8 square के square का square root होगा वो क्या हो जाएगा 64 जाएगा 64